हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टू चैनल हो टू सिंप्लिफाई अजुकेशन एस चैनल टे पी एस टैट टे सी टैट ले इंपार्टन नोट्स अवेलेबल हन जो तुसी चैनल दी प्लेइलिस्ट वेच जाके वेख सकते हो ते जे कर तू हानू नोट्स टॉपिक वाइस चाई दे हन ता तुसी साधे जी के चैनल टे विजट कर सकते हो चैनल लिंक डिस्क्रिप्शन वेच अवेलेबल है आज दी वीडियो वेचे गल करांगे मास्टर कैटर बारे मास्टर कैटर दे एक्जाम नो लेके इस चैनल टे तो हानू पूरी जानकारी दिती जावेगी ता जो तुसी अपनी स्टेडी नो बैस्ट तरीक के नर मैनेज कर सको ते इस एक्जाम वेचे जो तुसी हाईर मार्क स्कोर कर सको आज दी वीडियो वेच आपा डिसकस करांगे कि मास्टर कैटर ली काट ओफ की नहीं जान्दी है ते मास्टर कैटर दे वेच कमपिटिशन की ना सकत है एस तो इलावा मैं अपना मास्टर कैटर दा अक्स्पीरियंस संजा करांगा ते Master Кадr बच मेरी की गलतियां रहना कि मैं Master Le들 क्लियर नहीं कर सका है I hope ए वीडियो तोहानोへ Master Cadder मददगार थावत होएगी तोहीं जे एक तोहानोय वीडियों चंगी लगए तो लाइक तो शेर जजरूर करे होगी ते इस वीडियो नोल लेटर जो भी तो हादे कमेंट्स आउन गी ता साथी बूरी कोशिच होएगी कि तो हादे सारे कमेंट्स ता रपलाई कीता जावी आउज पुश्रू काते हैं आज दी वीडियो साथ तो पहला गल काते हैं कि मास्टर काइडर दे वेच काट आफ किरनी जान दी है ता मास्टर काइडर दे वेच पंजाबी ते SST सबजेक्ट वेच बहुत जादा हाई मेरेट जान दी है इस तो इलावा जा दूसरे सबजेक्ट हान जेवें कि मैट इंगलीश हिंदी साइंस इनना सबजेक्ट वेच पंजाबी ते SST दे मकावडे मैट थोड़ी जी काट हाई जान दी है कि मास्टर कैडर ली पिछले साल जो स्तंबर 2017 वेच पोस्ट आन जान उनना दी काट आउफ बारे इस वीडियो वेच आप अगे डेटेल ना डिसकस करांगी आओ आप डिसकस करते हां मास्टर कैडर ली स्तंबर 2017 पोस्ट आन बारे MasterCadr 2,17 वेचे Punjabi ली 1098 पोस्ट आज़ाएं SST ली 1093 पोस्ट आज़ाएं ते English लेही भी 1093 पोस्ट आज़ाएं इस्तो इलावा Science, Math ते Hindi लेही पोस्ट आज़ाएं Science ली काफी पोस्ट आज़ाएं जेस्ते वेच 1188 पोस्ट आज़ाएं Math ली 799 पोस्ट आज़ाएं जेगा साना ते Hindi ली 521 टीचर पर तिकीते जाने साना ते इनना पोस्ट आज़ाएं काफी किन्नी गई सी ओवियसी तोहाँ नू दाहद दे हां ता जो तोहाँ एक रफली आईडिया लाग जावे कि नेक्स्ट अग्जाम दे वेच तोहाँ नू किन्नी को मेंट करनी चाहेगी है आओ अपा देख लेने आएं ना पोस्ट आली किन्नी काफ आज़ाएं सी जिवें कि तोहाँ नू पता ही होवेगा कि मास्टर कैडर लेए 150 मार्क्स दा पेपर होंदा है ते इना 150 मार्क्स दे विच्चो जो स्टूडेंट ज्यादा मार्क्स हासल करदा है उस दा ही सेलेक्शन होंदा है पी एस स्टेट दे विच लेएगे मार्क्स दे विच काउंट नहीं होंदी है ते जो मैट है ओ पी ए स्टेट वेच लेगे मार्क्स दे अदारते नहीं बन दी है सर्फ मास्टर का इंडर वाड़े एक सो पंजाब मार्क्स दे विचो जो जादा मार्क्स स्कोर करदा है उससे दी सेलेक्शन होंदी है इस तो इलावा जेकर और वाड़े समय दे विच कोई रूल दे विच चेंज आउंदी है ता असी तो हानु जरूर दसांगे ते पंजाबी दे विच इनना डेड़ सो मार्क्स लई जार्नल काटेगरी दे विचो जिसने एक सो पंजाबी दे विच नमबर लेसान पोस्ता सेलेक्शन हो गया सी ऐस तरह पंजाबी दे विच काट आफ बहुत जादा हाई गई सी ते जेकर गल कीती याई BC दी ते लगपग यही 1445 मार्क्स BC काट आफ गई सी ते पंजाबी दे विच जो ऐसी काट आफ गई सी ओसी 115 नमबर इस तरह तुसी देख सागते हों कि मास्टर कैडर दे विच काट आफ काफी हाई जाती है ते जेकर गल कीती याई पंजाबी दा मास्टर कैडर उस साल किनने स्टूडेंट्स ने दिता सी ते जेकर कीती याई सीए सीट दे 393 पोस्ट आदी ता SST दे विचों जे स्टूडेंट ने डेर सो दे विचों जादनर कैटेगरी दे विच एक सो उन्नी नमबर हासिल कीते सान उस्दा सेलेक्शन हो गया सी ते SC ली इस दे विच मैड चहात्र पे जात्र नमबर तक कई सी ते SST दे विच बीची ली मैड एक सो पंदरा ने क्रीव गई सी इस तरह देख्या जावे ता SST दे विच मैड भी काफी हाई गई सी ते जेकर गाल कीती जावे SST दे यां 393 पोस्ट आले किन्ने कैंडेट्स ने अपलाई कीता सी ता इसलिए लगपाग सात्त या अदे करीव कैंडेट्स ने अपलाई कीता सी SST दे विच कुछ जादा स्टूडेट्स अपलाई कर दे हन क्योंकि S दे विच ओ स्टूडेट्स भी आ जाँदे हन कोकि काफी स्टेवडाइट्स जे हे होंदे हान जिनना दा इंगलीश दे नाल SST कॉंबिनेशन होंदा है कैंग दा हिंदी दे नाल SST कॉंबिनेशन होंदा है ते कैंग दा पंजाबी दे नाल SST कॉंबिनेशन होंदा है एस लिए SST देवेच अपलाई कारने वाले काणिडेट शुमीशाई जादी रहें देहन। नेक्स्ट जेकर गांद कीती जावें इंगलीश दियां 303 में पोस्ट आंबारें तां इंगलीश देवेच काट आओफ थोड़ी काट गई सी एस देवेच जार्नल ले 93, BC ले 71 ते SC ले 53 दे क्रीव मैट गई सी आओ होना पा देख लेने हां साइंस मैट ते हिंदी ले काट आओफ की रही सी जी में की साइंस ले पिछले साल काफी पोस्ट आ निकलिया सान एस ले साइंस देवेच काट आओफ थोड़ी काट गई सी एस देवेच जार्नल ले 79, BC ले 72 ते SC ले 58 दे क्रीव काट आओफ गई सी जेकर गाल की ती जावे मैधी ता मैध देवेच जार्नल ले 106, BC ले 94 ते SC ले 60 दे क्रीव काट आओफ गई सी ते जेकर गाल कीती जावे हिंदी दियां 521 पोस्टां दी ता एस दे वेच जारनल ली 102, BC ली 91, ते SC ली 81 दे करीब काट अप कई सी इस तरह ओबराल देख्या जावे ता मास्टर कैटर दे वेच कांपेटिशन काफी सक्त रहनदा है ते एस चैनल ते मास्टर कैटर दे त्यारे लेई असी बात बात जिन्नी भी तो आडिमादत हो सकी जुरूर करागे ते मास्टर कैटर दे त्यारे दे असी तो हानू स्मार्ट नोर्स भी अवेलेबल करवागे ते जेकर तो हानु आर्जदी ये वीडियो पसंद आ रही है ता साथी मोटिवेशन लेई लाइक ते शेयर जरूर करो जी पिछले साल दी काट अफ देख के आप बड़ी असानी ना रदा जाला सकते हैं के मास्टर कैटर दे वेच काम्पिटिशन बहुत जादी साकत है खास करके पंजाबी ते SSD इनना दो सब्जेक्ट्स दे वेच तक काट अफ काफी हाई जादी है इस तो इलावा दूसरे सब्जेक्ट्स दे वेच भी काफी मेंट कार्वी लोड जूरूर पहेगी ते जेकर मैं गल करा SSD दे अपने experience दी ता SSD दे वेच ओ मैं 4 marks काट हों दे कार्ण ये वाला exam clear नहीं कर पाया सी ते जेकर कल करा मैं अपनी preparation दी ता SSD ले मैं काफी त्यारी कीती सी पर इस दे वेच मैं जादा deeply study कीता सी पर जो exam आया सी ओ main questions दे वेच ओ आया सी पर main questions दे वेच प्राब्लम ए सी कि ओनना दे options बहुत ज़्यादा close हन ये में कि SSD दे वेच महाराजर जी सेंग दे जनबारे पुछा गया सी तरह बहुत close options पाय सन ते options दे वेच क्रैक्ट लब्बन दे वेच काफी प्राब्लम आई क्योंकि जो मैं preparation कीती सी हो दे वेच मैं जादा तर सन नूँ ही जाद कीता सी ते date नूँ मैं ignore कर देता सी इसलिए SSD दे वेच तो हनू dates भी जरूर जाद कर लेंगें चाहिए हन क्योंकि years दे नाल नाल, dates भी काफी कुछ यां गया सन ते इनना dates दी confusion करके ही मैं तो काफी सारे questions रॉंग हो गे सन ता मेंगल आपना ही क्या सकते हां कि master cadre दे वेच hard work दे नाल नाल, smart work भी जरूर करना पवेगा ते आउन वाले समय दे वेच आशी तो आड़ेली master cadre दे syllabus ते उसदेलिए आसी जो भी तुहाँ नोड्स अवेलीबल करवा सकते हां वो नोड्स आसी तुहाँ आनवाले समय दे वेच जरूर अवेलीबल करवा मांगी ते एस तो इलावा जेस तरह न वित तोहाँ डे वलोği Suggestion अवान tap उससे तरह ने नोर्स असी तो हानो अवेलेबल करवाद मांगी आओ होना पर डिसकस कार देहां मास्टर कैटल ली स्टडी प्लैनिंग टिप्स दी उस तो पहला असी SST वाड़ानों एक इंफर्मेशन देना चाओ देहां जो कि पहला स्किप हो गड़ी सी ता जिननारा कॉमिनेशन SST है उनना देली इंफर्मेशन एह है कि उनना ने बीए दे विच्चों उनना ने बीए दे विच्चों एवाले सब्जेक्ट्स दे विच्चों का टोकाट दो सब्जेक्ट्स जुरूर पड़े होने चाहिए हन ए सब्जेक्ट हैं इस्ट्री, प्लीटिकल साइंस, जोग्रोफी, एकनोमिक्स, पब्लिक अड्मिनिस्ट्रेशन, सोचोलोजी, एजुकेशन, रिलीजन स्टडी, साइकोलोजी, शोशल वर्क, फिलोस्फी, डफैंस स्टडी इना ने विचो कटो कट दो सब्जाए के तुसी बीए देवेच जुरूर पड़े होने चाहिए हन आव होन डिसकस कर देवाँ जी स्टडी, प्लैनिंग, टिप्स नू तस आप तो जुरूरी है के तुसी हाड़ वर्क ता करना ही करना है इस दे ना तुसी स्मार्ट वर्क भी जुरूर करना है स्मार्ट वर्क ए है कि तुसी पिछले साला ने पेपरा नो जुरूर देखो तो इस तो एक रफली आइडिया जुरूर लगा लो कि कैस तरह ने त्यारी करनी चाहिए है इस तो इलावा MasterCADDER दे previous years दे सारे पेपर असी तो हानू जरूर करवावागी ते MasterCADDER दी study ली तो हानू regular study करनी चाहिए दी है चाहिए तुसी काट पाड़ा दो पर सवानू daily routine दे वेच regular study करनी चाहिए दी है इस तरह तुसी थोड़ा थोड़ा करके आपनी knowledge नू build-up कार साकते हो ते subject दे वेच तुसी अपनी command बना साकते हो ते study दे वेच जादा stress नहीं लेनी चाहिए दी ते आपनी study नू enjoyable बनाओ ते तो हाड़ी study नू enjoyable बनाओ ली असे भी पूरी कोशिश करांगी कि जो भी तो हाँ notes प्रवाइड करवाए जान और नू एक designful way दे वेच पावर पॉइंट दे वेच त्यार कीता जावी ते designful way दे वेच तुसी वाद तो वाद information हासल कार सको ते starting दे वेच तुसी main topics तो start कर लो ते जिवे जिवे तुबाँ study दे वेच इंट्रास्ट बनेगा तुसी सारे topic कवर आपकार सागदे हो ते main goal जो note कारनवाली है ओ ए है कि तुसी अपना बड़ा इनालो लेंक बिलकुल नी तोड़ना तुसी एक लाय दे वेच चाहिए थोड़ी थोड़ी करके त्यारी कर लो त्यारी करते रहना है आज दी वीडियो नो इत्ती समाप्त कर दे हैं ए वीडियो तो हानू केस्तरा लगी सानू कमेंट करके जिरूर दसो ते साधी मोटिवेशन ली एस वीडियो नो लायक टे शेयर जुरूर कर दे हैं ठैंक्यू जी